अधिक्तर टीचरों ने सभी ने यूट्यूब पर इस चैप्टर को दिया है छोड़ क्योंकि यह चैप्टर है कैई चैप्टर का मिक्स संख्या बद्ती लेसे मैसे और इसके बाद सरली करण उसके बाद आपने वर्गमूल घंदमूल पढ़ा है उसके बाद आपने ओसत पढ लेगा तो आप बिल्कुल गब्राई नहीं हम है आपके साथ और यहां पर कराए जाएगा आपको इसका एक एक कोशन क्या है पहला कोशन क्या है किसी संख्या का दो बटे पांच का तीन बटे साथ क्या कहा है इसने संख्या का दो बटे पांच का तीन बटे साथ एक सो अठाण में है तो बराबर है एक सो अठाण में के तो संख्या बतानी है अब का का मतलब पहले ही पता है आपको का का मतलब क्या है वहिया का का मतलब है गुना इसका मतलब संख्या अगर आपको निकालनी है तो का की जगे गुना ल अब देखें तीन दुनी 6 और 6 से से काट तो 6 ती अठारे 6 ती अठारे इसका मनलम संख्या जो आजाएगी आपकी वह आजाएगी 33 गुणा 35 जो था पहला उसका के नहीं है और अगर शूझा तो ऊसका तीन बड़े पास दोनों का अंतरपचास तो मान के चलिए यह तो संख्या है और अगर ये संख्या है तो उसका तीन बड़े पांच निकाल वाँ तो ये तीन बड़े पांच तीन आ जाएगा इन दोनों का अंतर देखो भई कितना अंतर है दो तो दो ही बराबर किसके हैं दो ही बराबर हैं पचास के और पाँच बराबर किसके हैं पाँच बराबर हैं संख्या के दो सकाटा हमने 25 बार और 25 बंजे 125 तो ये 125 इसका उत्तर बन जाएगा कोशन नमबर 2 का बढ़ते हैं कोशन नमबर 3 की तरब कोशन नमबर 3 देखते हैं भई क्या है कोशन नमबर 3 एक संख्या का 4 बढ़ते 5 उस संख्या के 2 तीहाई से 10 दिखें मनलब संख्या के 4 बढ़ते 5 और 2 बढ़ते 3 का जो अंतर है डिफ्रेंस है वो 10 के बढ़ते हैं अब यहाँ पर देखते हैं भई एल्चम लिया हमने इसे तो कितना है आप 15 तीन चोग 12 पांदूनी 10 डिफ्रेंस है बीच में लेकिन जो बड़ी संख्या उसमें छोटी संख्या हम देंगे गटा तो जो संख्या आजाएगी आपकी वो संख्या कितनी आजाएगी आप देख सकते हैं संख्या गुणा 2 बटे 15 बड़ा बना जाएगा 10 के 2 पंजी 10 और संख्या आपर आराम से बन जाएगी 15 पंजी 85 तो ये इसका उत्तर बना कोश्य नंबर 3 का next बड़ता है कोश्य नंबर 4 कि दर criminal कोश्य नंबर 4 देखते हैं बही क्या है क्या है एक संख्या के पाँच्वे चोथे पाँच्वे भागों का योग उसके तीसरे भाग से 28 बड़ा है उसने का संख्या के चोथा भाग मदलब एक बटे चार और एक बटे पाँच का योग उसके तीसरे भाग मतलब एक बड़े तीन से कितना बड़ा है भई ये बड़ा है 28 बड़ा है और हमें निकालनी है संख्या तो यहाँ पर देखें यहाँ गया 28 ठेक है अब यहाँ पर देखें यहाँ जाएगा भई संख्या गुणा 15 और 1227 में से भीष जाएंगे साथ बड़े साथ बरावर 28 लब साथ चोग 28 और संख्या बनेगी 240 संख्या कि दरी मन जाएगी 240 अच्छा इसे हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं जिन बच्चों पर यह जो हैं नहीं आते ही जिन पर LCM में दिक्कत हैं वह क्या करें भई एक बटे चार एक बटे पांच और एक बटे तीन को इस तरह से रेखे हैं अब इन तीनों की करदो मिल्टिपलाई तो साथ बनेगा भई कट दोजी से 15 आया कट दोजी से 12 आया कट दोजी से 20 आया अब देखेए पलस के 15 आया कुए ये जो हैं दोनों एक साथ हैं ये भहिया भहिया बहिया और ये इनका दुसमर है ये है –- ٹिक है जी तो इन दोनों उजूटा 27 है और 27 में से अगर भीज जाएंगे तो साथ बराबर आजाएगा 28 के और जो LCM है वो ही संख्या है जो LCM है वो ही क्या है संख्या तो 60 बराबर आजाएगी वही संख्या के मतलब साथ चोग 28 और संख्या फिर वापिस क्या बन जाएगी आपकी 240 ही बन जाएगी आपर संख्या इस तरह से भी आप कर सकते हैं कोशन नम न्मर पांच के तरश थ थे हैं क्या है कोशन नमर पांच परिशन कि संख्या की शाथ कर सेंट का थीन बटें 536 है संख्या चैनल पिए अब के का मतलब गुना दारक्त लगा दो है 60% अब 60% की बात है 60 बटे 100 करदेंगे percentage भटाना हो तो बटे में 100 लगाना है और percentage लगाना हो तो गुणा में 100 लगाना है का का मतलब गुणा 3 बटे 5 बडर है किसके 36 के 20 तिया 60 20 बटे 100 तीन तिया 9 और 9 चोग 36 तो इस तरह से जो संख्या बनेगी आपकी संख्या मन जाएगी वही पान पंजे पच्चेस चो का सो यह आजाएगा आपका कोश्च नमबर पांच का आंस्वर आया कोश्च नमबर छे साथ सो चालिस का पैंतिस परसेंट एक संख्या से चोंतिस अधिक है तो संख्या का दो बटे पांच कितना गयात करना है मैं दो बटे पांच गयात करना है तो पहले संख्या गयात कर लो भाई सब्सक्राइब कर देंगे संख्या से चोंतिस गटा देंगे तो संख्या मिल जाएगी जीरो से जीरो जाएगी दो से काट देंगे 37 बार गटेगा दो से काट देंगे 5 बार 5 सते 35 और 269 में से 4 जाएगे 225 अब हमें क्या निकालना है संख्या का का मतलब गुणा 2 बटे 5 संख्या का 2 बटे 5 निकालना इसका मतलब 225 का आपको निकालना है 2 बटे 5 5 से का टबई 525 25 45 और 90 इस कोश्टन का मन जाएगा भाया आंगे पर किसका कोश्टन नमबर च्छाएगा चलते हैं कोश्टन नमबर 7 की तरब कोशेस नम्मर साथ कहा है किसी संक्या के 2005% अन्तर तो संक्या का 75% न्तर प्छ्चि-बूइगा हमें निकालना है 75 प्रसेंट बराबर आजाएगा आपका उत्तर मतला हम यहाँ पर एक्स लिख सकते हो पंदरा दुनी तीज पंदरा बंजे पिशत्तर दो से काट तो बहीं 2 पंजे 10 ठीक है 2 पंजे 10 तो यहाँ पर जो बैल्लिव आ जाएगे आपकी पान बंजे 25 और 27 27.50 उ कोशन नमर 8 देखते हैं यदि एक भीन के अंस में 1500 परसेंट की व्रद्धी करती जाए और हर में 1600 परसेंट की व्रद्धी करती जाए तो प्रेणावी भीन 25 बटे क्यावन होती है मूल भीन क्यात करनी है अब थोड़ा ध्यान दे का समझना भीया मूल भीन क्यात करनी है कु तो परसेंटेज का में व्रद्धी तो जोडना पड़ेगा और हर में शाहदे 3100 परसेंट की व्रद्धी तो यहां पर भी सोड़ना पड़ेगा फिर दोनों में तो जोड़े हैं तो अन्स में 200% और हर में सजघे 40.000 कर रदियों जाय के परसंटेज जो है तो हम से छोड़ दें क्यों कि नो良ी जेगे परसंटेज़ हारा है लेकिन आपको क्या करना है जो काम इसने हर मैं कहा है वह वह भा सब्सक्राइब आप दूर्ण टो इंटू में हरके और इसने कही है साढ़े तीन सो परसेंट की रद्धी अन्स में तो जिरो से जिरो गई पच्चीस से पच्चिस गया भई तीन से गाट देंगे 15 बार तीन से गटेगा 17 बार और उत्तर आ जाएगा आपका मूल भीन जो थी वो थी 15 बटे 17 यह आपका अंस्वर बनेगा कोश्चिन नम्मर आठ का चलते हैं भई नेक कोश्चन की तरब जो है कोश्चिन नम्मर नो एक संख्या के तीन चोथाई का एक तीहाई तीस है उसना का संख्या के का मतलब गुणा तीन चोथाई का मतलब तीन पटे चार का का मतलब गुणा एक तीहाई का मतलब एक तीन बट जाएगी 120 कि यांसर इतना चोटा-चोटा से इसमें कोश्चन है दरस्वाड कोश्चन देखो बहीं किसी संख्या के एक टिहाई के एक चोथाई का दो टिहाई च्छाय है संख्या का आतकरने है का है सब जगे मदला गुणा लगनी है संख्या का क्या कहा इसने एक तियाई, एक तियाई का मतलब भई एक बटे तीन है, एक तियाई, अगर तीन टोटल है, तो उसका एक भाग लेना है, एक चोथाई, अगर चार टोटल है, तो उसका एक भाग लेना है, का दो तियाई, अगर तीन टोटल है, तो उसका दो भाग लेना है, और सब जगे का ह तो मनलब गुणा बरावर किसके है चेके तो दू दूणी चार तीन तीया नो दूणी अठारे और अठारे कुणा कर दो भीया किसमें अठारे कुणा कर दो छय में अठारे चिकका 108 यह बन जाएगा आपका अंस्वर 108 बाट कोशचर नमबर 10 का नाक चलते हैं और 11 के तरफ 11 कोशन देखते हैं वही क्या एंग है क्या रहा है एक संख्या के दो बटे 3 तरफा 3 बटे 5 तरफा उसी संख्या के लोगे 4 का दो बटे 5 इन दोनों कांतर 270 है संख्या गयातकर नी है संख्या कि दो चीज बताई इसने क्या बताई है दो बटे तीन का का मतलब गुड़ा तीन बटे पांच और दूसरी लिए है एक बटे चार का का मतलब गुड़ा दो बटे पांच का अंतर 288 है तीन से तीन का दो दूनी चार तो संख्या अगर आपको निकालनी है तो पहले देखना पड़ेगा यहां है दो बटे पांच और यहां है एक बटे दस तो बराबर हो जाएगा भई किसके 288 जैए यहां दो दूनी चार में से गए तीन बचेंगे ठेक है तो यहां पर आय आपका उपर संख्या गुना तीन मटे दस मरावर 288 जैए तीन नम सत्ताइस और तीन चंग ठार है तो संख्या कितनी मनी बटे यहां संख्या बन जाएगी 960 और यही इस कोश्चन का अंसों है इसका कोश्चन अम्मर गया रगा मारम कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं भई को एक संख्या के चार बटे पांच उसी संख्या के दो ती हाई से दस है एक संख्या के चार बटे पांच और उसके दो बटे तीन का अंतर दस है और मैं समझता हूं यह कोश्चन हो गया है रिपीट रिपीट कोश्चन हो गया है कोश्चन नम्मर तीन जो आज गा था कोश्च बचा के तना दो बचा गया दो तो यह है दो बटे 15 बटे 10 2 पंजे 10 और 15 पंजे 57 तो संख्या जो है वो कितनी बनी वई 570 है संख्या कितनी बनी 570 है उद नद तीसरा और 12 वा कोश्ण आपका सेम है next बढ़ते हैं कोश्ण नमबर 3 कीतर यहाई उसे स्विगए the 100 का उन्मेन था कोश्छा नंबर क्षेरा है क्षा लहर्ण ट्युल्फ आनदर प्रकैल ज करें क्षे zurज लोदक्षिक प्रसका कह्षा verify युद घाल Meyer को दिदा हर टो pao गया कला है कि लिए विए अगर पुरॉब 168 और 168 इस कोश्चन का आंसर बने जाए इसके बाद है कोश्चन नम्मार चोद्य की बात कर लेते हैं कि वह कौनशी संख्या है जिसे तेरे से गुणा करने पर उसमें 180 की वर्दी हो जाती है तेरे से गुणा करने पर अगर संख्या में हम अधरे से गुणा करने और व्रदी देखनी है तो शंख्या कोई घटाना पड़ेगा। और वही एक स्वास्ति की इसका मतलब 12 गुणा संख्या बराबर किसके बहीँ एक स्वास्ति की बारे से कटेंगे 15 बार कटेगा और संख्या इस तरह से कूल मिलाकर क्या बन जाएगी ब तेंदा कोश्चनमर आपका चोध वाँ ठीक है नेक्स बशते हैं कि पंद्रे कितरा कोश्चनमर 15 कि किसी संख्या और 206 में से बाग देने पर 75 सेज बचता है उसी संख्या को सब्सक्राइब किसी संक्राइब से भाग देने पर 21 से भाग देंगे तो क्या बजेगा तो 19 से भाग देना है 21 को तो 19 से कम 19 बजे कितना दो और यह आपके कोश्चन का है भाई यहां आंसर ठीक है नेक्स लेते हैं कोश्चन में 17 सत्रवा कोश्चन देखते हैं का भी छे गर्मागत संख्याओं में से पहले तीन संख्याओं को योग 27 है से थीनि संख्याओं को यह उख्षल क्तना हुआ देखो 6 संख्याओं ए एक दो तीन चार पाच छै पहली तीन का ग्योग 27 है अगर मां उसत की बात करूं पहली तीनके केवल पहली तीन की ध्यान देने वाली स्टेगर जीए अब यह तो इन तीनों को जोड़ दो यह बीच का क्यूंकि यह उसत या गया अब इन तीनों संख्या को लास्ट ora को उसत क्या बनेगा गारा थो बार्ष। 125 इसका जो कितना मन जाएगा 36 बन जाएगा, या फिर आप क्या करें, या फिर आप क्या करें, इन तीनों को आप जोड़ कियो सकते हैं, तो इस तरह से ये था भई, question number 17, पाँच क्रमबद, क्रमबद का मतलब होता है लगता, पाँच क्रमबद, विसम, संख्याओ का योग, 235 है, इन में से बीच वाली संख्याओ का योग 235 दिया है, और बीच की संख्या निकाल लिए तो ओसत का chapter आप पड़ चुके हैं, अगर विसम संख्याओं दी गई हैं, गिंती में विसम संख्याओं दी गई है, और योग दिया गया है, तो आप उनका ओसत निकाल दो, और जैसी ओसनिकालोगfulness वाली बनेगा इस वाले को शर्मत हो कैसे बही 235 योग है 235 योग कितने का है 235 योग है 5 संख्या होगा तो वह सत्किता ना बनेगा भी 235 बटे 5 तो 520 और 535 बीच वाली संख्या जो आ जाएगी वह कितने आएकी 47 बीच वाली संख्या इससे आगे जाना तो दो अऩ डिबाद ओर आगे जाना दो तो थे इस तरह से 5 की 5 संख्या गयात कर दी कितनी है वर संख्या कौश्या नंबर 19 की बात करते हैं कहती है ऑबी ड ये दे ये 노ENEकर पांच विसम संंख्याए है देखेंगें यहाँ पर भी विसम संंख्याए देती हैं A B C D और E ये पाँ संंख्याए दी हैं क्या कहा इस ने A तथा C का योग 116 है A तथा C का योग 116 है ठीक वह । 140 है तो E का मान बताना आप इन दोनों तो होगा यो कितना है 146 क अगर मैं इन दोनों के उसत निगाल दो भीच की संख्या जाएगी मातलब दो संख्यान ही दो सभाल च्डुंि दो करा दो सद जो तौद ke इसتर है अगर में вами की बात करूंगा तो फिश तर डी की बात करूंगा और एकी बात करूँसर आप कोины संक्य चाहिए और आपको तोर्पनेगा 79 मैंने सभी संक्याय निकाल दी है लेकिन आपको केवल एक की वैल्यू चाहिए थी वह आ चुकी है 79 बड़ा आसान कोशन था यह भी नेक्ट देखते हैं और यह होगा आपका कोशन नमबर 20 कोशन नमबर 20 क्या है अभी तक दो कोशन देखें, दोनों में थी विसम संख्या है, लेकिन इस बार हैं संख्या, कोई बात नहीं है A, B, C, D और E, निरनतर पांच विसम संख्या है A तथा B का योग, अब इस बार इनों ने इन दोनों का योग दे जा, कितना 165 ठीक है, तो सभी संख्याओ का योग कितना होगा, हमें बताना है, सभी संख्याओ का योग कितना होगा देखें वोसत निकाल दो बहीं, दो सभाग करा, तो E, C, C आया इसका मतलब अगर मुझे A की वेल्यू सी है, तो इसमें A घटा दूँगा, और B की वेल्यू सी है, तो इसमें एक बढ़ा दूँगा और सारी संख्याओं मतलब दो बढ़ाते लिए होगाई, यह 84 है, यह 86 है, और यह 88 है अब यह निकालना आपको, आपको निकालना है यह तो तरीके हैं दो, या तो आम इन सभी को जोड़ दो, या संख्याओं का अंतर बरापर है, सार्व अंतर बरापर है तो आपके अगरेंगे बीच वाली संख्या में जितनी संख्या हैं उन्चर उना कर दो भई तो आठ पंजे चालिस पांच्छों बीस इसका मनलब 420 बनेगा इसका योग किसका कोश्चन नमबर 20 का कि बात करते हैं कोश्चन नमबर 21 की करमाघथ 5 संख्याओ का योग 270 है दूसरी और पांच्वी का योग बताना दोसरी और पांच्वी का योग बताना अभी देखें, तीन कोशन देखे हैं, पहले दो भी समके थें, फिर तीसरा कोशन समका था, अब के करमागत है, मतलब लगातार है, तो ओसत मना हुआ, ये बीच वाली संख्या जाएगे, पान पंजे पच्चिस पांज संख्या है, पांज से भाग कर देंगे, दो सतर को पान पच्चिस बचेंगे, दो, पांज, चूक, बीस, इसका मतलब भी यह है, चोवन, अगर पहले संख्या से यह करमागत है, लगातार है, मतलब एकक घटा दो, और अगर बाद की संख्या जाएगे, तो एकक बढ़ा दो, ठीक है भी, अब इन दोनों का योग चाहिए, पर, नेक्ट देखते हैं, और यह होगा आपका, कोशन नमर बाइस, क्या कराब है, कोशन नमर बाइस देख लेते हैं, बाइस हो कोशन क्या है, यदि तीन करमागत प्राकर्तिक संख्याओं के वरगों का योग फाल, 110 है, तो सबसे छोड़ी संख्या क्या है, अच्छा इसे उपस्ण से लिया हमने, यह उपस्ण है आठ, बीच है, साथ, और यह पाँच, इसने का, कि तीन करमागत प्राकर्तिक संख्याओं के वरगों का योगफाल 110 है, तो इनमें सबसे छोटी संख्या बताने हैं, इसका मतला अगर छोटी संख्या यह है, अगर मैं सबसे छोटी स अगर मैं वरगों का योग करूं का, तो 110 हाना चाहिए, तो 25, 25, 6, 36, 7, 7, 8, ठीक है, अब जोड़ा, 9, 6, 15, 5, 20, हासिल को दो, 4, 2, 6, 3, 9, 2, 11, इसका मतलब बिल्कुल सही है, और यह उपस्ण ही आपका सही है, क्या कहा था, दुबार देख लेते हैं, उसने कहा था, तीन करमागत प्राकर्तिक संख्या होगे, वरगों का योग 110 है, छोटी संख्या, अब जो चीज पूछ रहा है, वही आंसर है, मतलब, वही उपसन में दी गई होगी, छोटी संख्या पूछ रहा है, तो छोटी संख्या दी गई है, और बड़ी संख्या पूछ तो बड़ी संख्या दिया होती हैं यहां पर सबसें छोटी दिगई है इसका मनलब आगे की बात करूं तो पांस जागा दिया है चैर छागा दिया है उसने 110 वर्गों का योग कराम में सबसें छोटी संख्या ली उप्सन में तो बन गई बात 23 वे कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं यह है कोश्चन नमबर 23 क्या है वह दो पूर संख्याओं के वोनफल 37 है इन संख्याओं के अंतर का वर्गमूल क्या होगा ठीक है अब 37 के टूड़े बता हो वही फैक्टर क्या हो सकते हैं 37 है एक भाज्य संख्या मनलब प्राइम नमबर 37 के के पर दो टुड़े हो सकते हैs 3 300 एम 12 के इसके तो थिमाग माव ओर और तो प्रक च्पर्ज् सकते हैं अब इसने कहां इन थोनोंके अंतर का आप साय में निकालना ठीका थिगा और यह उवह लिडे अंतरेस कि अवर स्यक्राव करेश को इनका योग इनके अंतर से बैली सदीख है, तो इनमें बड़ी संख्या क्या है? अगर योग और अंतर का अंतर दे रखा है, तो छोटी संख्या निगलेगी बईया, छोटी संख्या, जो भी कम यह जादा दे रखा है, उसको भाग कर दो आप, ठीक है जी? अगर उसने योग अंतर से दिख दिया है, तो छोटी निगलेगी, और अगर अंतर योग से जो है दिया है, उसने कम, तो फिर निगलेगी यहाँ पर बड़ी संख्या, तो यहाँ पर छोटी संख्या निगल जाएगी, छोटी संख्या है 21, अब एक बाल बताओ, दो संख्या ह इस तरह से इसका जो बड़ी संख्या होगी वह बावन है और जो छोटी संख्या है वो 21 नेट देखते हैं अब कोशन नम्बर यहाया है आपका 25 25 वा question क्या गरा वई दो करमागत प्राकर्तिक संख्याओं के वर्गु का योगफाल 61 है संख्या क्या है options से लेते हैं वई 4-5 हो सकता है क्या 5-6 हो सकता है क्या 6-7 हो सकता है क्या और minus 6 और minus 5 हो सकता है अब देखे करमागत है तो मदलब करमागत तो सारी है लेकिन वर्गु का योगफाल कितना दिया है इसने वो दिया है 61 ठीक है तो वर्गु का योगफाल 61 अगर मैं करूँ तो यहाँ पर वर्गु का योगफाल करके देखा हमने तो 4-4-16-5-5-25-41 इसका मदलब योगफाल गलत है अगर इसका वर्ग करें तो यहाँ भाई तो यहाँ तो यहाँ पर जाएक तो यहाँ दो यहाँ जाए तो क्योंकि जब वर्ग करेंगे आपका B option, B option मरेगा प्राकर्तिक नहीं यह जो है आपकी रिनात्मक संख्छाइ है। तरिश्चाल देखे क्या है चार कर्मिक संख्याों का साथ है। इन संख्यातों के वर्गों का 66 थे निदेट रियों 3 को लुए 10 कि उनकी का सफी हूं यहाँ पर क्या दिया इसने ग्योग फिल्षार दिया इसका मतलब अगर मैं ओसत निकाल दूँ तो इसे साठ को भाग कर दूँगा वैं किसे चार से तो पंद्रा जाएगा इसका मतलब इससे पहली संख्या होगी वह यह चोदा है और बाद वाली संख्या होगी शोले ठीक है योधाम फिज संख्या अगर सम है तो दो बढ़ाना विसम होता तो भी दो बढ़ाते करमा तो ठोटा तो एक बढ़ाते तो इधर बढ़ाता दो खाता जाएगा मतलब क्या करना वर्गों का योग ठीक है बही मोटा साने 141 आंप तेन सो चोबिस कुल मिलाकर बन जाएगा ये 920 और 920 आपके किसी ऑप्शन में है बिल्कुल है डियो अप्शन में और डियो उप्शन इसका सही से बजाएगा ठीक है इसके बाद आया कोश्चन नम्मर 27 और 27 मों पूश्चन 26 वे कोश्चन का ही बहिया है और भाई का आंस्व संख्याओं का योगवल 156 है ठीक है एक दो तीन और चार 156 का मतलब को चार सभाग करो चारते बाद चार नहीं 36 ठीक है और इन संख्याओं के वर्गों का योग निकालना फिर वह बात एक कम कर दो तो यह 38 अजाएगा एक बढ़ा दो यह 40 अजाएगा दो 42 दो बढ़ा दो 36 अब आपको क्या करना के वल 36 का वर्ग 38 का वर्ग 40 का वर्ग और 42 के वर्ग करके और इन्हें जोड़ना है और जोड़के मुझे यहाँ पर आंस्वर करना है कमेंट कमेंट बोक्स में नीचे आपको आंस्वर देना है चलिए नेक्स देखते हैं कोशन नम्मर 28 28 कि यहाँ कुर्शन नम्मर 28 कि रखारा वित असहं फेल का दुट्रोटर उत्तर काम्तलब भी लगाता रहु है उत्तरों संक्खाव करनफ़ल कितना है 9506 है इन दोनों में छोटी संख्या क्या कैश चान में हो सक्लिक्स 520 बी ब요 Zoier दें ब्रीके सांकरन कि अख्या या थाण में है कोश्चन नमबर है आपका 28 अठाइस में 26 अठाण में नुन्याण में या इनमें से कोई नहीं कौन सा आंसर बन सकता है क्या कोश्चन था दो उत्तर उत्तर संख्याओ का गुणन फल 9506 मतला अगर यो छोटी संख्या पूछ रहा है तो आंसर सारे छोटी थाण में भादी चाहिआ तो अठाण में होनी चाहिए और बडी चाहिए तो नुन्याण में है और बड़ी चाहिए तो सो होनी चाहिए ठेक है और इनमें से कोई निया है तो फिर्न में से कोई नहीं अब देखो 7 शंग 42 अगर म cookies स्जांख्याओं को सही यह भी गलत है इसका मदलब इसका यह अंस्वर सही हो जाएगा ठीक है और अगर बिल्कुल कंफर्म करना तो आप गुणा भी करके देख सकते हो इन दो लोगी के वर आप इनको ही कुणा कर लो और किसी की जरूत नहीं है आठ सतें 56 का हाशिल को पांच नो ठेबातर और 930 है ठेक है जी पांच और पांच दस साथ दून चोड़ा है मतलब जीरो हाशिल जाएगा चोड़ा है और यहां पर 980 और जोड़ देंगे तो यह आजाएगा पिछाण बिल्कुल सही है तो इस तरह से आपका यह कोश्चन नमबर 28 का जो अंसर है वो बी ओप्शन सही जाएगा नेक्स्ट हैं कोश्चन नमबर 29 कोश्चन नमबर 29 कोश्चन नमई दो सतत समसंख्याव का गुरणफल कितना है 6888 है और सतत का मतलब वही लगाता रहे समसंख्याव इसमार दो गनतल लेना ठीक है और यह आपके सामने फिर वही चाल या पांच पांच आप्शन दे गए है थे रहेता माँ इन दोलों में बड़ी संख्या इस बार इन बड़ी संख्या इये 789 है ठीक भरी श्यससी है ठीक है और इसके बाद है 90 और इसके बाद है इन में से कोई नहीं अब यह बड़ी है तो छोटी मतलब लगतार की बात है और यहाँ पर समसंख्याओ की बात है इसका मतलब यह privacy रही होगी रही होगी 78 यह रही होगी 84 और ये रही होगी 88 इसका आम बादम देखें दो को भई आठ चंग 48 यो हो सकती है एक परसेंट लेकिन हो कैसे सकती है बदो अगर मैं 80 की 80 में ही गुणा कर दू तो अठवाटू 6400 आता है ठीक है जी मतलब 80 का वर्ग भी इसे छोटा है तो इनकी जो भी गुणा होगी वो छो जीरो आएगा गलत है भई छेट चोग 24 लास्ट में चारा रहा ये भी गलत है इसकी मैं डिप्लाइ करूंगा यो भी गलत है जीरो आएगा तो इसका मतलब ये ऑपशन इसका सही और परफेक टांसवर होगा है ये ऑपशन इसका सही है ठीक है बई नैस्ट देखते हैं कोश लेकिन इनके वर्गों का अंतर अगर वर्ग करके मैं घटाउं तो या जाएगा 25 डिफरेंस मतलब 14 में से 5 जाएंगे 9 बचेंगे 5 में से 2 जाएंगे 3 49 इसका मतलब गलत है दो हमें कहलाना है हमारा अनशियत 33 ठीक है इसका मतलब इसका भी देख लो भई तो आगे 36 यागे 81 मतलब आना कितना है 33 तो 11 में से 6 गए 5 यहीं छोड़ सकते हो क्योंकि लास्ट में है 33 में तीन आता है हैं 5 फिर भी घटा लो भईया साथ में से इन गई 4 45 यह भी घटा लो भईया साथ में से उननंचा चाट चोग 16 और गटाएंगे तो 33 यहाएगा इसका मतलब इसका मतलब यह बिल्पल सही आंसर है सही सही आंसर कोंसा है तीसवा इसके बाद आया कोश्चन अंबर 31 एक संख्या के वर्ग का दोना उस संख्या के 11 गुने से 21 अधिक है यह समिकर बन की भईया तो संख्या बता नहीं देखो भईया 2x स्पायर माइनस ग्यार एक्स माइनस 21 बराबर 0 21 दूनी 42, 42 कैसे टूड़े करने मुझे? 21 दूनी 42, 42 कैसे टूड़े करने जिन का अंतर क्या रहा हो? क्योंकि माइनस से तो अंतर देखा जाएगा तो होगी है भई, 14 तीय 42 ठीक है भई, 14 मेंस 3 जाएंगे, 11 बचेंगे? बिलकुल सही है इसका मतलब 2x को मन लेंगे, x माइनस 7 बचेंगा, 3 को मन लेंगे, x माइनस 7 बचेंगा, बराबर 0 तो x माइनस 7 और यहां पर आया 2x प्लस 3 बराबर 0 तो x के वैल्यू भई, 7 है और 2x प्लस 3 बराबर 0 इसका मतलब x को माइनस 3 बचेंगे, x के 7 और माइनस 3 बचेंगे, 32 पूश्य नमर 32 के बात करते हैं भई, दो संख्याएं, एक अनुपात 5 का अनुपात में तथा इनका गुनफल 320 है तो इन संख्याओं का योग क्या हो, तो पहले मैंसे निकाल दो, अगर गुनफल और अनुपात दिया गया है, तो मैंसे निकाल दो, अगर 2 संख्याएं हैं तो बरुमूल निकलेगा, अगर 2 संख्याएं हैं तो बरुमूल निकलेगा, भई, 3 संख्याएं हैं अनुपात के स और उसमें मैं ऐसे की करदो गुणा तो आठ शंग अटालिस और यही तो आन्सवरा जाएगा कोश्या नमर आया तैस्ट कोश्या नमर तैस्ट की बात करें दो संख्याओं को अनुपात तीन अनुपात साथ है परतियक में छह जोडने पर यह अनुपात पांच अनुपात नो एकिस है दूसरा उप्शन है पंद्रा पैतिस है तीसरा उप्शन है यहां पर छै चोदा है और यहां पर चोथा उप्शन है साथ पंद्रा है ठीक है यहां पर क्या है अनुपात तीन अनुपात साथ तीन तिया नो और तीन सते एकिस पांद्रा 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 प और च्पात मुझा हैघा कि आप परतियक में छोड़ने पर यह पाद पार्फ नौ जाता है अगर में छोड़ दू तो पंडर हो जाएगा अब तीन से खातो तो तीन पन्दरे अप्रम सताइस मतलब पांच जौन नौ अगर और 59 ऑद गा और 59 बना इसका मतलब इसका एह ओप् सही है next question अवर दो संखाय किसी ती संख्या से साड़े 12 और 25 परसेंट अधीक है मतलब तीन संख्या हैं पहली दूसरी और तीसरी अगर यह 100 है तो एक साड़े 12 परसेंट अधीक है और दूसरी 25 परसेंट अधीक है मदलब यह एक सो साढ़े बारे हो जाएगी और यह 125 हो जाएगी अब क्या पूछ लिया इसने इसने पूछ लिया भई पहली संख्या दूसरी के कितने percentage के बराबर है देखें मैंने पहले ही का था कि इस चैप्टर में क्या है संख्या उप्रद धायत वाले चैप्टर में क्या है कि कई चैप्टरों का मिक्स है अभी परचत्ता का चैप्टर इसे आगे आएगा बाद में आएगा लेकिन उसके भी कोश्टन यहां पर दे दिये गए हैं तो 112 कि उना करेंगे साड़े 22 चोका हो जाएंगे 90 तो यह 90 परसेंट के बराबर बनेगा आंसोर इसका नेक्स कोश्टन की बात करते हैं कोश्टन नंबर 35 का क्या है भी जैदि दो संख्या किसी 30 संख्या से कम से 340 परसेंट अधिक हो तो पहली संख्या दूसरी का कितने गदिक है तो 130 हो जाएगी और दूसरी 140 हो जाएगी और क्या पूछ लिए पहली संख्या दूसरी का कितने परसेंट है कितने परसेंट है तो यह जाएगा 130 गुना 100 बटे 140 00 गया दो से काट तो बई दो सत्य जोद है दो पंजे दस तेरे पंजे पैंसट छे सो पचास बटे साथ अब भाग करेंगे तो साथ नीम 63 बचे दो बीस वे साथ दुनी चोद है बचे 6 तो कूल मिलाकर आया बाणम सही 6 बटे साथ इस कोश्चन का अंस्वर तो आपके हो चुक है आगे बटते हैं कोश्चन नंबर 36 के तरब कोश्चन नंबर 36 का है वही देख लेता है कोश्चन नंबर 36 का है दो संख्याएं एक 30 संख्या से 30 और 37 परसेंट कम है तो दूस संख्या पहली से कितने परसेंट कम है देखे तीन संख्या है यहाँ पर भी यह अगर 100 है तो यह 30 percent कम मदलब 70 और यह 37 percent कम मदलब 63 ठीक ची सो 37 percent कम है तो दू सख्या पहली से कितने percent कम है यू कितनी कम है ?साथ % कम ही देखनी है अब कमी ज़्याद़ बड़ीaug Sakya पर देखे जाती है अग अदिक देखे तो छोटी पर तो साथ तो सो बठे जिससे देखा जा रहा है और बस हल कर दो 10% कम है कितना कम है दस परसेंट बहुत आसान है कोश्चन में आया आपका 37 तीन संख्याव का अनुपात तीन चार्प और छह है इनका गॉर्णफल उनिस सो चबालिस है तो बड़ी संख्या का है देखें जब आज हमने पहना कोश्चन के था तो उस में थे दो रह आनुपात की अगर संख्याव को निकाल ना और संख्याए तीन तो घंपन निकाला और गनम्ِّ निकालेगा आपका मैस अब यहां पर तीन संख्या तो घंपन न उनिस्तो चवालिस, यो है तीन, गुणा चार, गुणा छे, तो 6 से भाग करा भाई, 6 ती अठारे, 6 दूनी बारे, 6 चोग, 24, 12 से 8 तो भाई, 4 ती या बारे, 12 से 8 तो इसे, 12 दूनी, 24, कितने बचे, आपके 8 बचे, 12 सत्य, 24 ती इसका मतलब 3 आया, अगर बड़ी संख्या न अठारे, तो बहुत ही आसान है, अगर लेसे मैसे का सेप्टर अगर आपने अच्छी तरह से पढ़ा है, फिर यहां पर कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर कोई दिक्कत आने वाली ही नहीं है, कुश्चन नमबर 38 देखते हैं, 38, क्या है में, दो संख्याओं का अंतर 3 है, और इनके वर्गों का अंतर 49 है, इनमें बड़ी संख्या का है, अच्छा, दो संख्याओं का अंतर, मतलब X-Y बराबर तो 3 है, और इनके वर्गों का अंतर 49 है, अब एक बार बताओ, वर्गों का अंतर है, इसका मतलब इसा मैं एक बार जोड सकता हूं, एक बार घटा सकता हू और यह आजाएगा उन्तालिस इसका मान तो पहले सी पता मुझे कितना है तीन है तो मतलब योग जो बनेगा वो कितना बनेगा तेहरे इसका मतलब इकस پ्लस य बराबर आचुका है तेहरे अब कौन संख्या निकालनेए हमें आप निकालने बड़ी सख्या मतलु बड़ी निकालने तो जोट दो और चोटी निकालने तो गटा दो तो बड़ी संख्या कि आपके कितने 8 और यह अपका आउनस्वर भी है यह कोई इसकोश्टन क अन्से आजके तक प्र कोहरे हैं नेने सहां पहर इंतान्स कि लिए क्या व्यक्त है कि अप्टाो drift दो संख्याओं होगा पढ़रेन का सप्टन पर हो कि हो एकंपर इप एक तरहा है इन संख्याओं का गुणवनफल प्र पार्इबा में कि लैट्ड Das तो जाएगा x square प्लस y square प्लस 2xy बराबर 225 और वर्गु का योग कितना दिया एक 113 तो यह 113 प्लस 2xy का मतलब गुणनफल हो जाएगा है भई बराबर 225 तो दो गुणा गुणनफल बराबर आगया 225 में से 113 जाएगे 112 प्लस और दो से काड़ देंगे तो 25 और 26 बारे मतलब 56 बनेगा इसका आंस्वर तो जो गुणनफल है वो कितना है वो 56 है नेक्स्ट है कोश्चन नमबर आपका 40 कोश्चन नमबर 40 की बात करते हैं भई दो संख्याओं को योगफल 25 और अंतर 13 तो गुणनफल बताना है गुणनफल बताना तो चार गुणा गुणनफल 4 गुणनफल बरापर क्या हुझाएग आपका यहां इसने कहानन योगफल दिया है और अंतर दिया है योग औरंत दिया है तो यहां पर देखे हैं योग का वर्ग माइनस अंतर का वर कर दो बस आप तो योग है 25 अंतर है 13 25 का वर 625 13 का 180 घटा दो भई 15 में से 9 जाएंगे 6 बचेंगे 11 में से 6 जाएंगे 5 बचेंगे 5 में से 1 जाएंगे 4 बचेंगे इसका मतलब हमें चाहिए गुणन फल हमें क्या चाहिए गुणन फल जाएंगे तो 4 से भाग करेंगे अभी 4 एकम 4 और 4 एकम 4 और 4.16 इसका मतलब गुणन फल बनेगा 114 गुणन फल कितना बन जाएगा 114 और इस तरह से question number 40 हो चुका है आपका question number 40 next बढ़ते हैं और यह होगा question number 41 की बात करें question number 41 है दो संख्याव के वर्गो का योग 331 एकतालेस वर्गो का योग है वर्गो का योग है 331 और वर्गो का अंतर है 900 800 800 एकतालेस ठीक है जी अब हमें चाहिए संख्याए संख्याए का आतकाने तो जोड़ दो एक बार simple सा 2x square जोड़ा तो दो आया ठीक है दी 9 और 4 तेहर है 9 आठरेक 9 और 3 बार है मितला हम 223 आया 2 से काट दी हमने 2 दुनी चाहर 2 एकम दो 2 एकम दो और 2 चीक बारा इसका मतलब x square बराबर है 216 अब 216 है किसका वर्ग है यह 46 का वर्ग होना चाहिए भई देखे भई इसका वर्ग मूल निकालना तो 46 का वर्ग मूल आना चाहिए कैसे करेंगे लास्ट रंगों के जोड़े बनाए लास्ट माया 6 तो यह तो 4 आएगा अच्छा 21 से छोटा वर्ग देखना हमें 16 है उसके लिए जाएगा चार और 4 के मिटिप्लाई करो तो अगली संख्या में मदलब 4 पंजे 20 और यह संख्या बड़ी है इसका मदलब बिलकूल बड़ी है संख्या लेनी तो जो हमारी एक संख्या है वो है वह यह चालिस अब दूसरी निकालनी दूसरी निकालनी तो एक बार घटा दो भई घटाएंगे तो बच्या का 2 आए स्क्या बराबर घटाया जीरो पांच और बारे में साट गए 4 या जी दो सा गटा तो एक हम दो दो दूनी चार और दो दूनी चार दो पंच दस इसका मदलब यह है 35 का वर्ग तो दो संख्या जो है वो 46 और 35 दोनों संख्या हमारी आचुकी है ने कुश्चन देखते हैं और यह होग आपका आज का कुश्चन नमबर बैलिस्वा क्या कहरा विक बैलिस्वा है दो संख्याओं का योग 34 है और वर्गों का योग 650 है चोटी संख्या बतानी है योग दे दिया उसने 34 और वर्गों का योग दे दिया उसने कितना 650 ठीक है अब यहाँ पर हमें बतानी है कौन संख्या इन में से छोटी संख्या बतानी है ओप्सन से भी ले सकते हैं ओप्सन लिया आपने ए बी सी और डी ए ओप्सन है 11 तेरे 15 और 14 अज़ा दो संख्याओं का योग 34 है अगर 11 है तो दूसरी बात दूसरी संख्या जो निश्ची थी रूप से 23 रह योग कर लो 121 और इसका वर हुजाएगा पांच 57 जोड़ा नोग रेक दस्क दो डुचारर रेक पांच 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 रेक छिशा इसका मसला पहला इंस्वल जो आपका बिलकूल शही हो गया पहला ऑप्सन बिलकुल सही हो गया इसके माद आया कोश्चन नम्बर 43 कोश्चन नम् पांच जिए भार्वादफल पांच उप्शन से लिए यू ऑप्शने झीड़ी ऑफ्शन है इस वाधफ फ्षेव आप शॉलार दो और दी ऑप्शन है पच्छन बटे-चार और पॉण इस ने अंतर 5 लियुए उसने अंतर पांट श्यार उर बड़ी संखया और छोटी संखह से भाग दें न भाग तो भाग फलkov 5 मदर चाह 타ूए जा नी यहाज़но कटने का ठीक है यह कटेगा तो दो जाएगा यह गलत है तो यह तर सही हो गया वहीं दिना कुछ कर रही है आग्या अनस्वर ओप्सन से कोश्चन नंबर 44 की बात कर लेते हैं भई 44 का है वे तेन संख्राओं में से पहली वे दूसरी का अनुपात आठ अनुपात नो है पहली जबकि दूसरी का अनुपात आठ अनुपात नो है जबकि दूसरी और तीसरी का अनुपात तीन अनुपात चार है हमें तीन का अनुपात निकालना भी पहली दूसरी और तीसरी यहां पर लिखेंगे तीन यहां पर लिखेंगे नो तो आठ तिया चोविस नो तिया 27 नो च क्या होगा अनुपादाया आठ नो और बारे ये सारी चीजे बड़ी के आसानी से हो जाती है अनुपाद समनपत वाले चैप्टर में बिलकूल डिटेयल से बढ़ेंगे ने इनका गुणनफल दिया गया है किसका पहली और तीसरे गुणनफल दिया है चोविस सो तो दूस संख्या निकाल लिए तो मैंसे निकाल दो भई ảि कांग so discussing न। न्मलर 85 यह है को इस संस्ख्या डूसरी से लूनी है पहली संख्या दूसरी और तीसरी यह एक तो वित दू है तथा तीसी संख्या की आधी है, तीसी संख्या की आधी है, तो तीस संख्या की डबल हो जाएगे चार, यदे तीनों का उसत छपन है, तो पहली और तीसरी का अंतर कितना होगा, पहली और तीसरी का अंतर चाहिए भई, और तीनों का उसत द्या छपन, योग बनाना तो तीन स तो इस तरह से यह आया अंतर इसका पहली और तीसे संख्या का अंतर आया कोशन नमर शालिस से बात करेंगे वही क्या है तीन संख्याओं का योग अब इसमें दिया है तीन संख्याओं का योग 102 है यदि पहली और दूसरी संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है पहली औ और तीरती है मतलब दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात इन्होंने दिया है भई पांच अनुपात तीन है तो इहाँ पर पूछ लिया है इन्होंने देती है संख्या मतलब दूसरी संख्या बतानी है चलिए पहले हम बनाएंगे अनुपात अनुपात बनाने के लिए इस इसका मतलब 10 अनुपात 15 अनुपात 9 यह आ चुका है इनका अनुपात और टोटल है 102 तीन संख्याव को योग कितना दिया है 102 और यहां पर योग कितना हो चुका है वही 10 और 15 25 और 9 34 अगर हमें दूसरी संख्या से यह मतलब 15 बराबर हो जाएगी हमारी दूसरी संख्या तो 34 से कितनी बार कटेगा तीन बार तूसरी संख्या के गर में बात करूँ तो कुर्दो क्रोस मल्टिप्लाई तो 15 यह 45 तो दूसरी संख्या है वह कि आ जाएगी भई 45 आ जाएगी नेक्ट है कोश्य नंबर 47 का करा भी तीन संख्याव में से पहली दो संख्याव का योग 45 और दूसरी और तीसरी संख्याव का योग 25 है तीसरी संख्याव और पहली के तीन गुने का योग 90 है तो तीसरी संख्या बता नहीं है देखें उसने पहली और दूसरी का योग दिया पहली और दूसरी का योग दिया दूसरी और तीसरी का योग दिया अगर मैं इन्हें घटा माइनस दस है तो इहाँ पर एक समीकांड यह बनेगी ठीक है इसके बाद देखते हैं उस ने पन तीसरी संख्या किम पहली के तीन Landing का योग कितना दिया है इसने इसनेucken क्यां है तीसरी संख्या बतानी है, तो इसे आप कर दें, तीन से multiply, तो तीन से multiply करीं, तो तीन इंटू पहली, माइनस तीन इंटू तीसरी, बराबर माइनस तीस, समीकर नंबर बन जाएगी तीन, अब अगर ये हमें घटा दें, तो हमारा काम बन जाएगा, ठीक है जी, तो तीन और ए इस तरह से question number 47 हो चुका है आपका, question number 46 और 47 आप देख चुके हैं, 46 और 47 आप देख चुके हैं, next देखते हैं, question number या चुका है, 48 पा, question का गरावी, दो संख्याओ योग 184 है, दो संख्याओ का योग 184 है, मतलब दो संख्याओ हमने माली A और B, दो संख्याओ हैं, उनका योग 184 है, ठीक है जी, अब उसने का, कि यदि एक संख्या का एक तिहाई, दोसी संख्या के सात्वे से आठ दिख है, तो छोटी संख्या का है, अच् काति हैं बी के सात्वे से बी के सात्वे भाग से कितना अधिक है भई यह है आठ अधिक है मतलब इन दोनों का अंतर आठ है इसका मतलब यहां पर आप हल कर लें तो 21 से मल्टिप्लाई करेंगे तो साते माइनस आ जाएगा भई तीन भी मराबर सात्या 21 और 21 गुणा कर देंग आठ में तो 168 आ जाएगा अब हमें वैल्यू चाहिए बी की अगर बी की चाहिए तो एकू हमें यहां से करना होगा एकू हम यहां से खतम करेंगे और उसके लिए हमें करने बड़ेगी हाँ पर किसे सात से मल्टिप्लाई तो यहां साते साथ भी बराबन साथ से करी में निटिपलाई साथ चोग अठाइस दो और साथ अटे छप्पन अर दो अठावन पांच साथ और पांच बारा कुल मिलाकर ये बनी बात ठीक है अब घटा दो जी घटा दिया ये कैन चिलो चुका है माइनस दस भी आ गया है घटाया तो कितना ह और यहाँ पर बना एक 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 एन चिलो अब ही तो जीरो से जीरो जाएगी तो बी की वैल्यू एक सो बारे बनी है भी की वैल्यू एक सो बारे बनी है ठेक है अब यहाँ पर ए प्लस बी बराबर है एक सो चुरासी के तो ए प्लस बी की वैल्यू एक सो बारे बराबर ए 184 मतलब A बना बना जाएगा 184 माइनस 112 बनाबर 72 अब देखे छोटी वैल्यू के बात करी थी तो A का आई 112, A का आई 72 इसका मतलब 72 छोटी है यह जो हम बना रहे थे B, B नहीं छोटी, B नहीं आई छोटी, छोटी कौन सी आई यहां पर A, जिसकी वैल्यू आई 72 इसका मतलब 48 बना जाए 72 नेशुटर, नेश्क देखते हैं किया है यह है Qelection No. 1.49 क्या है, दो संख्याओ का अंतर 1365 है, बडी संख्याओ का छोटी संख्या से भाग देने पर मागफल 6 और 6 फल 15 रहाता है, देखे दो संख्याओं का अंतर 1365 है अगर एक X है तो दूसरी 1365 प्लस X होगी भई ठीक है अगर हम यहाँ पर छोटी संख्य से बड़ी संख्य हो भाग दें तो भाग फल 6 और 6 फल 15 आ रहा है अब यहाँ पर यह है भाज यह है यह है भाजक भाग फल 6 फल अगर यह चाहिए 1365 प्लस X बड़ाबर किसको जाएगा 6 इंटू X 6X प्लस 15 X को इधर ले जाओ 15 को इधर ले जाओ तो 15 घटाया तो 1350 बना और इधर लेगे तो 5X बना 5 से काड़ दिया वई 5 दू इंदस 5 साथे 35 इसका मदलब जो छोटी संख्या है वो है 270 270 चोटी संख्या है, यह संख्या पत्ती में है हंसमे संख्या पत्ती गासठी है उसमें भी कोश्िन To Same है Next है, कोश्चन नंबर पचास, फचास माँ कोश्टन का है अमनोपाद पाच्छर्फे ले से 300 है तो चोटी संख्या बताने तो इसके लिए मैं पहले ही पता चुका हूँ क्या है पहले हम निखालेंगे मैसे तो मैसे निकालना तो लेसे दिया गया है लेसे बटे अनुपात का लेस तो तीन गुणा पांच हो जाए गभी पांधिया बंद्रह 15 दुनी 30 तो या गया 20 ठीक है मैसे कितना है 20 अब हमें कौन से चाहिए है छोटी संख्य चाहिए चोटी संख्य चाहिए तो 3 में multiply बड़ी संख्य चाहिए तो 5 संख्य चाहिए हमें छोटी संख्य दिखा लो जी कितने हैं भरी 3 गुणा 20 मतला यह बनेगे भाई 60 तो यह हो चूका है आपका question number 50 लुअस nixt बडे हमें जो होगा beşष नंबर का consumer income question Newton Candle की तरफ चले क्लें क्वें कौम्छी संख्याह है जिसमें साड़े 27 की कम्य रभर ने सटसी मी कर दें अपना संख्या सो है अदू में सटाइस का में कर देंगे सह ब्रददर बराबर ही किसके है यह ed if और संख्या चाहिए तो मतलब सो प्रसेंट बराब हो जाएगी क्या संख्या के अब देखें पॉइंट रटाना जीरो लगा दिया हमने 25 से काड़ों से 25 तिया 75 ठीक है जी पच्छिस दूनी 50 बचे कितने बचे हैं 22 25 हुए 25 नियमा 225 पच्छिस चोका 100 जीरो आई अब 29 तिय बनी भई संख्या बनके 40 तिया 120 तो 120 इसका उत्तर बनेगा नेक्स्ट है क्वेश्चन नमबर 22 किसी संख्या में 37% की पहले 27,27 गटाया था अब के 37 जोड़ दो तो 135 परसेंट बराबर किसके है 33 के है और हमें क्या निकालना है संख्या निकालनी मतलब 100 परसेंट बराबर क संख्या निकालना है रही 35,25 बंजी 125,12,25,25,25,25,25,25,25,25,25,24, ठीक है जी 11,55,15,15,13,35,15,8,40 तो संख्या कितनी बनी वनी 8,24 तो वो संख्या कितनी है 24 संख्या क्यालना है 24 नेक्स्ट देखते हैं नेक्स पूस्टर आया है यह उसत से संभंदित होच्टन जो तरह पर्मा कूस्टन है ओसत संभंदित है कई इन के टीन करमा को तुन जो पूद भाय है तो निकाल दो तो तीन पूनत है इसका मतलब बीच के संक्या 30 है और तीन के कुनत है तो मतलब तीन घटा दो के तो पहली मिल जाएगी तीन जोड़ दो के तो बाद बाली मिल जाएगी उसे बड़ी संक्या चाहिए तो 33 ठीक है जी हमने तीनों निकाल दी उसने पूछी दिया हमार से एक लेकिन इतने ही समय मे हमने तीनों निकाल दी तो तीनों ही आपके सामने है बड़ी चाहिए 33 छोटी चाहिए 27 बीची चाहिए 30 चोबर वा कोशन है चार की घट दो बटे नों स्क्यार के अंसता हर परतियक में कितना जोड़े कि चार बटे नों हो जाए देखें चार कावर मतलब 16 नों कावर चार से गुना करी हमने तो 324 प्लस 4 एक्स पूल मिला के यहां पर 5 एक्स बरामर घटाया तो 0 बारे में से 4 गए 8 एक्स वास्ति पांस से भाग देंगे 5 तिया 15 पांच चंक 30 इसका मतलब हमें 36 जोड़ना पड़ेगा जिससे कि यह 4 बटे 9 आजाए ने सोचन की तब बढ़ते हैं जो होगा कोश्चन अम्मर आपका 55 पचपन वा कोश्चन है कोश्चन अम्मर पचपन क्या है वही दो भीनों को गुणा फल 14 पांदर है और भाग फल 35 पांदर चोबिस है गुणा फल दे रखा दो भीन मतलब एक एक्स है और एक वाई है गु तो हमने क्या करा गुणन फल और भाग फल की कर दी गुणा तो इससे कैंचल हो जाएगा वही दो सब्सक्राइब आरे बार पांदर है पांदर है पांदर है पांदर है इसका मतलब एक्स स्क्वेर बराबर उननंचस बटे शत्तिस तो यहां पर जो संख्या आए जाएगी अपकी वह क्या है कि 7 पटे 6 और यही इस संख्या आख का आंशोर भी बन जाएगा तो नेक्ट सम्क्राइब आज हाज का सब्सक्राइब दो संख्यास के व्युतक्रम होता है उल्टा रिसी प्रोकल्स वीत्कर्म का योव। च्छालीस बटे किस हैं तरथा इन संख्याव के विद्कर्म का अंतर दस बटे किस हैं तो यह संख्याएं कौन से एंगे बीजु और फैला दिया हैं तीन दिन बटे 19 में दूसरा अप्टन क्या दिया बहुत हैं और चोथा उप्सन, चोथा उप्सन है भई, तीन बटे चार और साथ बटे छे, ठीक है, अब देखें क्या है यहाँ पर, व्यूत करम मतलब उल्टा करो उसके बाद उसका योग और अंतर देखना, जब उल्टा करो कि जो अंस है वो हर बन जाएगा, जो हर है वो अंस बन जा यहाँ पर कितना ना चालिस गलत है भई, यहाँ पर कितना ना चालिस गलत है भई, यहाँ पर कितना ना बारे गलत है भई, यहाँ पर कितना ना बारे गलत है भई, तो यह तो सही हो नहीं है, तो साथ यह किस बिलकुल सही है, तो इसे हमने कर दिया ओप्सन से, ओप्सन से, डानेक्ट किया है, कोई दिक्कत नहीं आई नेक्ट कुछन देखते हैं जो होगा, कोश्चन नमबर सत्तामन कोश्चन नमबर सत्तामन क्या करा अभी दो संख्याव के योगफल और गुणनफल ग्यारे और अठारे हैं व्यूत करम का योग अगर योग निकालना है आपको योगफल निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा योगफल वटे गुणनफल याद रखना योगफल वटे गुणनफल ठीक है इस टाइप के कई कोश्चन संख्याव पदती के जब प्रीवेस येर के कोश्चन के थे तब आये थे कई कोश्चन आये थे तो अगर वो भी वीडियो अभी तक आपने नहीं देखे है तो उन्हीं भी देखें आपको बिल्कुल चीजे के लिए रोजाएंगे ये है योगफल क्या रहे है और गुणनफल कितना है भई व्यूत करम का योगफल बराबर हो जाएगा अब योगफल बारे दिया है और गुणनफल कितना दिया थे इसका मदलब बारे पटे थे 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 ये भी आसान है तो कोश्चन नमबर अठावन भी हो चुका है भई नेक्स लेते हैं जो होगा कोश्चन नमबर उनसट फिफ्टी नाइग कोश्चन नमबर उनसट के तरफ बढ़े क्या है भई एक भीन के अंस में 20 परसेंट तदा हर में 25 परसेंट की व्रधी कर दें तो तीन बटे 5 पराप्त होती है मूल भीन बतानी है इस टाइब का पिछली वीडियो में भी आपने कोश्चन देखा है क्या है भई तीन बटे 5 पराप्त होता है क्या पराप्त होता है तीन बटे 5 तो मैंने पहले बताया है इसे पहले भी जो कोश्चन आए है इसी एक्साइज में उसमें भी एक बात बदाई थी कि जो काम इसने अंसमे करने को हैं जो काम इसने अंसमे करने को हैं वो कर दो आप हर में और जो काम इसने हर में करने को हैं वो कर दो आप अंसमें डालेक्ट आप अंसर पर पहुंच जाओगे अंत में 20 परसेंट की वद्धी आप करोगे हर ने इस परसेंट की वद्धी हर में 25 परसेंट की वद्धी On cases 15 बटा 35 पंच पच्चेट पानd दस पान चोगभेस और 38 K24 इसका मनला जो मूल भिन थी वो इतनी थी वही 5 बट MtT नेक्स कॉस्चन है कोशनने मर साथ जखते हैं भी काए एंस में बीस पर्षेंट कि वद्धी और हरमें पाँपरसंट की कमी तो 9 भीन पाँच बटे 2 प्रापत होती है प्रारंबिग भीन या मूल भीन क्या है इसी का भई है बिलकुल इसी का भई है क्या प्रापत हो हमें पाँच बटे 2 अब जो काम अंस में का है वो हर्मे कर दो आप अंस में 20% की रदी है तो मतलब 120 लिखेंगे का हर में और हर में 5% कमी मतलब यहां पर पिचाण में लिख देंगे अब देखें काड़ बहीं से 5 से काड़ दो अब मल्टिप्लाइ कर दो बस 19 लिखें कितना जाएगा भई पिचाण में बटे 24 दूनी 48 और यही आपके इस कोश्चन का अंसर बनेगा पिचाण में बटे question number 61 से क्या है एक भीन के अंस में एक बटे 4 जोनने तरफ हर में एक बटे 4 घटाने पर प्राप्त भीन expense 33 चोउसठ है तो मूल बहीं का है देखे अगर मैं मूल भीन burner मैं मूल भीन expense बटे शाय जोड़ ना फर्संटेज ने दिया एक बटे चार हार में एक बटे सब्सक्राइब Masster an app कि झाँ है मुल भी नहीं कर सकते इसे हम ज्याद नहीं कर सकते य Corporation वो जब दूंध ल्म बेरिबल को अलग-ज्याद करने के लिए हमारे पास दो श्मिक्न हुनी चाहिए गुणा में हमारी बात बन जाती है अ急 गुणा होती है तो डारेक हम इससे पहली वीडो में जैसे हमने देखा है इससे पहले जो कौशन थे हैं जैसे कोशिन नमर 60 और 69 था तो उन दोनों को जिस तरह से किया उस तरह सब्सक्राइम गुणावाले लेकिन जो प्लस माइनस वाले हैं उनमें दो वेरिबल हैं तो दो सम मूल भी नहीं इसे भी options से लिए आमने, देखे, 1 बटे 2 option है A. B. option क्या है, आपका 5 बटे 8 है C. option क्या है, आपका 11 बटे 17 है D. option क्या है D है, निर्धारित नहीं निर्धारित नहीं और E. option इने में से कोई नहीं None of these ठीके जी अब खकर अगर अंसुर हर प्रतेक में चलो एक जोड़ देख लो भい तो कितना है दो बटे 3 और दो बटे 3 यहाँ था अच्छा इसमें भटे देखो भई तो 6 बटे 9 6-3-9 मतलब यो भी दो बटे तीन है अगर इसमें जोड़ के देख हूं तो 12 बटे उत स्चाथे से लगाई लगाई bütün देखें तो एउप्शन दोबडीतीन आया आड दोबडीती नाया दोर्टीन यहां लेकिन हम काणफरम कैसे करें कि बैठीग अठीग है इस ने जोग। और सही यह भी अपनी जग़े है यह भी अपनी जग़े है यह भी अपनी जग़े है तो इसका मतलब इसका D option बनेगा भी निरधारित नहीं कर पारे हम कौन सा लगाएं कौन सा लगाएं A लगाएं B लगाएं या C लगाएं next देखते हैं next देखते हैं question number 63 question number 63 क्या है भी किसी भीन के अंस में 2 घटाने पर तता हर में 3 जोडने पर भीन 1 बटे 4 हो जाती है किन्तु भीन के अंस में 6 जोडने तता हर में 3 से गुणा करने पर 2 बटे 3 हो जाती है मूल यहां है 3 बटे 5. उसने क्या का, कि अंस में दो घटाने पर. देखे, इसमें से 2 नहीं घटाएगा, माइनस मा जाएगी, और वहां पर जो भीन है, वो पलस में है, ठेक है? यहां पर जुरा जाएगा, उपर, खातम हो जाएगी तुछ भी नहीं खातम हो जाएगी इसके बाद यहां गट सकता है दो गटा दो अंसमें से दो गटा दो और हर में तीन जोड़ दो कितना है दो वटे मिलकूल सरी मिलकूल ञें ऐक और उर चाहिए यहां वाटे तो एक बटे आठ आया, यहां एक बटे चारा, यहां एक बटे आठ, इसका मतलब दूसरी कंडिसन चेक करने के जरूती नहीं, क्या है, हमारा स्री आप्षान यहां पर सही हो जाएगा, नहीं कोशन देखते हैं, जो कुशन नम्मर 64 है, यह भी इसी टाइप का है, इसको भी हम किस से लेंगे, इसको भी उप्षन से ही लेंगे, क्या है, एक भीन के अंस सता हर का यूग 11 है, यदि अंस में जोड दें, तो हर में दो घटा दें, तो भीन 2 बटे, 3 मंजाती है भई, भीन बता नहीं है, क्या उप्षन है, 3 बटे 8 है, दूसरा उप्षन है, 5 बटे 6 है पर भी यहां, पर भी यहां, पर भी, बटे यहां, मतलब तहली बात सभीने पूरी गिए, यदि अंस में जोड दें, हर में दो घटा दें, तो 4 बटे 6 हमें, तो 2 बटे 3 है, और अना केतना चीह आता, 2 बटे 3, तो आगे जाने के जरूरती नहीं, और यह भीन जा जाने के कई पॉप्शन सही आ गए थे तो एक कोशन एक को उप्शन पोड चेक करें यह जह हैं बटे चार नलब तीन बटे दो और महारा है दो बटे तीन और यहारा है तीन बटे दो मतलब आप अनफर्में कि इन में से कोई सा ठीक नहीं होने का पहला ही उत्तर सही है ठीक है कौशन नमर 65 की बात करते हैं सक्षाह किसी खेंन के अंसता हर पंत्तिक में पांच जाती है एक यह सात बटे नो है इसन रहे एक जोनने पड़के 5 ही check तो एक बात का पता लगा हम यहां से एक बात का पता लगा कि अगर किसी बिन में मैं सेम संख्या जोड़ रहा हूं तो अगर उचित होगी तो उचीत होगी तो अनुचीत होगी तो अनुचीत ही रही क्योंकि सेम संख्या जोड़ी है अगर मैं दो बटे पांच में एक सोटा हर्से रहेगा लेकिन अगर मैं देख हुँ पाँच बटे तीन मतलन दो बट एक तो यहां अंस बढ़ा था हर्से तो बहीं है वह चारवंज पाँच आरे हर एक जोडने पर तो देखं़ हमक्त बढ़ा है और इसका अंस बढ़ा है तो दोनों में तो यह दो तो वेसी अमने लगाशी अँटाइए क्योंकि soon सकते क्यों कि जो उत्तर आणाई चार्थy. तो यह बड़ा हो चुका थे इनWowi एग जोड़ा दो जी एक जोड़ येaa क्या करें में उसने का पर्तियेग में एक चोड़ने पर क्या हो जाती है चार बटे पांच यह क्या बनी बढ़ी दो बटे थी नहीं बननी बात लेकिन अब इसमें अगर मैं जोड़ दूं तो यह आठ बटे दज मतलब कुल मिलाकर चार बटे पांच और डी ओप्सन सही हो जा है कि पहली संख्या के दुगने और दूसर संख्या के तीन गुने का योग कितना है? 36 है चलो जी आगे क्या का? पहली संख्या के तीन गुने और दूसर संख्या के दो गुने का योग 49 है ठीक है? तो छोटी हमें यहाँ पर संख्या बतानी है छोटी संख्या बतानी है तो तो देखे यहां पर हल कर दो जिसा, 3 से multiply इसे करी हमने, 2 से multiply इसे करी, तो 3 दूनी 6, 3 तिया 9, 36 तिया 108, यहां पर 2 से multiply करी 6, 4 और 49 दूनी 78, घटा देंगे वही, घटा दिया, तो यहां पर बचा, 5 y और यहां पर बना 30, तो 5 चंक 30, तो y के value कितनी आ चुकी है, 6, य के value कितनी आ चुकी है, 6, और यही छोटी संख्या भी है, तो question number 66 का, जो answer बनेगा, वो बनेगा, इन में से कोई नहीं, यह option सही बनेगा, क्योंकि यहां पर 6 दिया ही नहीं है, नश देखते हैं, 2 संख्या निकालेंगे, वो 9 आ जाएगे, वो बढ़ी आ जाएगे, 67, यह भ दो संख्या ऐसी हैं कि पहली को दो बार जोड़ें, पहली को दो बार जोड़ें, और दूसरी को तीन बार जोड़ें, तो 100 आता है, पहली को तीन बार, दूसरी को दो बार जोड़ें, तो 120 आता है, तो बड़ी संख्या बता नहीं, तो बड़ी संख्या, जैसे अभी मैंने किये था question बिल्कुल ऐसे करने के बाद में आपको बड़ी संख्या का answer करना है भेया comment box में comment करना है एक question आपके लिए दिया क्योंकि इससे पहला question बिल्कुल सेम था तो same question है अगर नहीं होता तो वो भी comment करते हैं आप अगर नहीं हो पारा तो अगली वीडियो में वो भी करा दूँगा आप टैंसन न ले question number answer 68 क्या है एक ग्री अंकिया संख्या की अंको को प्रसपर बदलने से प्राप संख्या मूल संख्या से तरह सट कम हो जाती है यदि संख्या के अंको का योग ग्यार है तो मूल संख्या क्या है देख भी 29 बाण में 74 निरधारित नहीं और इन में से कोई नहीं ये option है A, B, C, D और A अब इसना का अंको का योग ग्यार है तो ग्यार है यहां पर भी यहां पर भी यहां पर भी इनने बात नहीं योग बात तो पूरी करी लेकिन उसना का यदि हम अंको को प्रस्पर बदल दें तो मूल संख्या से 63 कम होती है ये कम है क्या बई ये तो ज़्यादा है तो ये तो उत्तर मन नहीं सकता ठीक है ये कम है बिलकूल और ये भी कम है कितनी कम होनी चाहिए 63 गटा के देखो भई बारे में से नो गए तीन यहां पर बचे आठ आठ में से दो गए 6 तरने सट ही कम है यहां पर भी गटा के देखो भई चोदे में साथ गए 7 और 6 में से चाहर गए 2 यहां 27 कम है इसका मिदलम बी ओप्शन ने सभी कंडिसन पूजी करी और यह बी ओप्शन इसका हो जाएगा सुही नेक्ट देखते हैं कोश्चन नमबर 69 69 क्या है एक द्वी अंकी है संख्या के अंको को प्रस्पर बदलने से प्र क्या है उप्शन यहां पर 64 दूसरा उप्शन 46 तीसरा उप्शन 42 चोथा उप्शन 24 और 5 उप्शन इन में से कोई नहीं अंको का योग छे बताया बताव दस आरा इसका इन दोनों का तो यह तो वैसी खतम होगी इनका 6 है इनका 6 है अब क्या कहा कि अंको को बदल दो बदल जी 24 यहां पर वैसे तो बदलने से प्राप संख्या मूल संख्या से 18 अधिक है यह कमा कि इस देख लो कितना अधिका रहा बारे में चाहर गए 8 इसका इसका डी आप्सन सही है आपर नेक्स देखा कोशन हमान सत्तर ठीक है तो एक द्वी अंक्या है संख्या के दोनों अंको कि अस्थान पर ब्लने पर प्राप संख्या मूल संक्या से 27 कम होती है संख्या के अंक एक उनुपाथ दो के अनुपात में है ठीक है जी अब आंको के बात करें तो पहले एकाई अंग आता है फिर दाही आता है मतलब एकाई और धाई के का अनुपात है एक अनुपात दो देखें ओप्सन लिया आमने 36, 63, 48, निरधारित नहीं और इसके बाद इन में से कोई नहीं उससा चोड़ कर लो पहले ईन्थ कोई चैकर लो उस्के बाद देखते हैं उसने का एकाई और धाईं एकाई और धाईं और धाउं का अनुपात जो है वो एक अनुपात दो आज़ी है मतलब यहां पर का एमılarा इकाई बाद है यहां पर कितना? दो अरुपात एक, यह दो होने का निवाई, एक अरुपात दो, यह दो अरुपात एक तो ना यह बननेगा, इसी कुछ आ करलो बस, क्या करना है उसने? उसने का कि अंको को अगर पलट दे, पलट दे, पलट दिया, तो संख्या, कितनी 27 कम होती है? यहाँ पर पांच में से, तीन जाएंगे, दो 17, तो यही आंजपर इसका बनेगा, दुसरी बात, यह बच्चों के मिल मन में डाउट आ रएक बैब हु द mesa को है, यह भी हो सकता है, उसने कहा पलटने पर संख्या मूल संख्या से 27 कम है मनलब बाद वाली संख्या कम है और यहां क्या रही है देखिए ज्यादा रही है यहां क्या रही है ज्याद है तो यह दोनों इस वज़े से भी नहीं हो सकते ठेक है मैं समझता हूँ अब आपका डाउट यह बिल्कुल किल मूल संख्या तथा इसके अंको को प्रसपर बदलने से प्राप संख्या का अंतर चोवन है मूल संख्या का 40% कितना अब देखे 40% पूस रहा चलो ओप्सन से लिए हमने 40% 15.6 है तो 100% बराबर क्या होगी संख्या होगी नहीं होगी बिलकुल होगी भई हमने क्या करा अब देखे बदल दूँ तो यह आ रही है तिराण में दोनों का अंतर अंतर कया तो बड़ी छोटी सा कोई अंतर नहीं है कि पहली बड़ी है कि बादवी की बड़ी उससो कोई दिक्कत नहीं आने वाली 13 में से 9 गई 4 8 में से 3 गई 5 54 है तो इसका मदलब जो ए उप्सन है 15.6 वो बिलकुल सहे उत्तर बता रहा है नेक्स देखते हैं कोष्ट नम्मर बातर की तरब चलते हैं कोष्ट नम्मर बातर क 20 के योग से 3 उनी है इस संख्या में 45 बड़ने पर अगे प्लड़ जाते हैं इस संख्या क्या है बई कोष्ट ने कि हुचा मेंगे 3 24 70 25 बातर तरह नहीं है है तो आपने देखा यहां पर काफी कोश्चन जो है वो किसे आपशण से हो जाते है काफी कोच्चन option से भी हो जाते हैं देखते हैं question number आपका 73, question number 73 की बात कर लेते हैं वही का है, दो भिन्नों के हर करम से 5 और 7 हैं, इन दोनों का योग 41 बटे 35 हैं, तो था इन भिन्नों के अंस्पर्ट देने से प्राप्त भिन्न का योग 43 बटे 35 हैं, तो ये भिन्न क्या है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये भिन्न क्या है, इसके लिए option ही लिया हमने, पहला option लिया वही, 2 बटे 5, 4 बटे 7, अचा जितने भी option हैं आपके सामने, उस सारे सारे बटे में, मतलब हर उसका 5 और 7 है, तो एक कुछ चेक करते से लिए जाओ, उसने का योग इनका 41 बटे 35 है, क्या इसका 41 बटे 35 हैं, पहले इसे ही चेक करो, साथ दुनी 14 है, और 5 बटे 25, मतलब कितना आया, 34 बटे 35, नहीं भई, ये तो गलत है, अगर एक भी condition गलत हो रही है, एक भी सर्थ गलत हो रही है, तो question, concern, वो होई नहीं सकता, दोसर दिया हमने, तीन बटे 5 और दूसरी बिन दी है, उसने 4 बटे 7, इसका मतलब दोनों को जोड़ दो भई, 35 है, सात्या 21, पांच ओक 20, ठीक है जी, तो कितना आया, 41 बटे 35, बिल्कुल सही है, अब उसने का दूसरी गड़ने क्या कही, कि अगर इनको पलट दे, मतलब यह तो 4 बटे 5 बनी, और यह बनी 3 बटे 7, पलट देने पर, क्या हो जाए, भिन्नों के अंग पलट देने पर, उनका योग 43 बटे 35 हुआता है, देखो जोड़ के, साच चोग 28, पांच या 15, पंदरा 28, 43 बटे 35, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, सोट का इसका के तरह बढ़ती है, क्वेश्चन नम्मर जो होगा 74, 74, क्वेश्चन नम्मर 74, क्या गयरा भई, एक अंगर के अंस का दूना, हर से दो अधिक है, तदा अंस ता हर प्रतिक में 3 जोडने पर, भिन 2 बटे 3 प्राप्त होती है, मूल भिन क्या है, औप्शन ले लोगी, 5 बटे बार है, और यह उप्शन इन में से कुई नहीं, क्या का अंस का दूना, हर से दो अधिक है, तो 5 दूनी दस, खमार रहा है भी यह दो भी, 6 दूनी बार है, अभी भी कम है भी, यह वैसे ही जाद है, इसकी दूने करने ही जूद नहीं पड़ी, 7 दूनी 14, दो अधिक है, बि 75 लिया हमने, कौशन नमर 75 का है, एक परिक्शन में, शात्र को किसी संख्या का तीन बटे चोदे गात करना था, और तोटी से उसने तीन बटे चार गात कर दिया, जो इससे उसका उत्तर सही उत्तर से डेड़ सु अधिकाया संख्या क्या है, अगर कभी भी इस टाइप का तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, कम देगा या तो संख्या या अधिक देगा, वो तो लिखेंगे उपर, और बटे, जो भी संख्या दी गई है, जिनसे वो कह रहा रहा कि इससे ये ग्यात करना था, इतने से गुना करना था, इतने से भाग करना था, उनका अंतर नीचे लि देखे इसका एलस्यम कितना है 28 तो पर जालेगा भी ठीक है तो चोदे दुनिय 28 तीन दुनिय 6 और चार सत एठाइस साथ्या 21 21 मैसेज 6 गए 15 यह कैंसिल करना 10 तो कुल मिलागर कितना है 28 और 280 वो संख्या थी जिसका हमें और 75 के बाद मैं समझता हूँ 76 आज स्टार्ट करेंगे भी हम किसी विध्यारती को एक संख्या को 12 से गुणा करने को हां गया तोटी वस उसने उसे 21 से गुणा कर दिया इस परकार उसका अक्तर सही उत्तर से 63 अधिक था जिस संख्या को बड़ कर दें हैं जल्दी में गल्ती जल्दी में गल्ती हो जाती है वही काम वहा इसके साथ पिचारों कहा था बारे से गुणा करने कर दिया 21 कितना अच्छा इसका फोर्मूला मैं लिखा चुका हूं 75 कोश्चन के घाद कम या अधिक कम या अधिक बटें अंतली फायदा बने आपर तो कितना दिया है इसने इसने दिया है तरहें सटा दिख और क्या आता एक बारे से गुणा करने का था कर दी किस से गुणा तो दोनों का अंतर कितना है आप ही नो तो जो संख्या थी वो साथ थी जो संख्या थी वो क्या थी साथ 77 क्या है वहीं किसी संख्या के द्वी गुण वर्ग अठारे है अठारे का घन है अठारे का घन है क्या कहना है उसना कहा किसी संख्या के द्वी गुण वर्ग मतलब वर्ग का दूना अठारे घन है तो संख्या बता नहीं तो दो गुणा संख्या का वर्ग बराबर इसे कह लिख सकता हूं मैं अठारे सकता हूँ बिलकुल लिख सकता हूँ दो तंइए अगर मुझा संख्या चाहिह एंगर संख्या चाहिए आफ इंट्थार्य तो आफच्ञ्ञ्ळ एक जोड़ा बनो सकते है नो में 17 बारे जाएगया इसका सेवन्टी एट कोश्चन नमर सेवन्टी एट क्या है जदि ग्यारे करमागत धन पूनांको का योगफाल सत्ताइस सो एकसठ है तो मद्धे की संख्या वहिया मद्धे की संख्या चाहिए इससे आसान तो कुछ हो इन सकता ओसत का चैप्टर अगर आपने पढ़ा है ओसत का संख्या को चार से भाग करने पर भागफल संख्या से 21 कम हो जाता है संख्या बदाओ अच्छा ओप्शन लिया ए ओप्शन चालिस दिया बी ओप्शन इसने 32 दिया चार से भाग देने पर भागफल संख्या से 21 कम होता है अब देखे चार से भाग करें 10 कितना कम हुआ 30 कम हुआ करना था 21 कम गलत है बई के तो चार से भाग करा चार अठे 32 ठीक है जी कितना कम हुआ बई यह अगर मैं 32 में 60 गटाओं तो 24 को मदला भी गलत है चार से भाग करा तो आया साथ कितना कम आया 21 यही तो आपका आंस्वर है नेक्स देखते हैं कोश्चन नमबर 80 कितर बढ़ते हैं असी वा कोश्चन आपके स गुणनलफल 120 है योगफल कितना दिया 23 तो दोनों तरफ को बर कर दो गई जैसी वार करा तो x square plus y square plus 2xy बराबर 549 उसने का इनके वरगों का योग बताना गुणनलफल देखा कितना 120 इसका मतलब x square plus y square plus 2 गुणना 120 बराबर 530 120 दूनी 240 गटा दो बढ़ी 240 तो कितना बचा 9 कितना बचा 8 कितना बचा 2 तो ये वरगों का योग आ चुका है आपका तो वरगों का योग भी आ गया भई नेक्स देखते हैं question number क्या आया 81 एक शिवा question देखते हैं वरगों का अंस 2 कम करने से भिन का मत एक बटे 3 हो जाता है भिन का मान कितना हो जाता है एक बटे 3 हो जाता है यदि मूल भिन का हर अंस से चाल देखो तो मूल भिन क्या है देखो option 3 बटे 7 है दूसरा option कितना है 7 बटे 11 है तीसरा option 5 बटे 9 है और चोथा option आपका 9 बटे 13 है क्या का है इसने किसी भिन का अंस 2 कम करने से भिन का मान एक बटे 3 हो जाता है कितना कम करने से दो कम करने से दो कम करेंगे तो एक बटे 7 यह तो हो जाता दो कम करेंगे 5 बटे 11 यह भी नहीं हो सकता दो कम करेंगे 3 बटे 9 बटे 9 बटे 9 का मतलब एक बटे 3 मतलब एक बटे 3 जाएगा किसी संख्या के एक चोथाई का एक त्याही पंद्र है संख्या के एक चोथाई अब मैं कहां नहीं लिखना का गुणा दिखूंगा एक चोथाई का मतला है वेक बटे चार का एक त्याही मतलब वेक बटे तीन बराबर कितना है पंद्र है तो संख्या का तीन बटे दस ग्यात करना है लेकिन पहले संख्या ग्यात करेंगे तो 15 गुणा पार है और इसका भी तीन बटे 10 ग्यात करना है भई यह ग्यात करना है तीन बटे 10 तो इसे भाग कर दो भई पांसे पांतिया पंदरे पांदो ने दस दो शिक बार छेत्या अठारे अठारे तिया हो जाएग चुमवन तो तीन बड़े दस कितना जाएगा इसका चुमवन मतला भी इसका तो टी ओप्सन सही हो जाएगा और ये है तिरा सिवा कोशन जो इस चैप्टर का लास्ट कोशन भी है यदि किशी दो अंको के एक संख्या के अंक प्रसपर पलट दे जाए तथा इस परकार सब्सक्राइब कर दिया भी तो जो संख्या बनी उसका आधा कर दिया भी तो जो संख्या आधा करने के बाद आई वो चोदा कम है और कितनी कम है चोदा ही कम है इसका मतलब यही उत्तर बन जाएगा किसका तिरासिवा कटो एही ओप्सन सही हो जाएगा इस तरह से आपने आरसरमवाल के इस चैप्टर के संख्या उपर आधाई चैप्टर के तिरास्टी के तेरा सी कोशन देख लिए है अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बोक्स खुला है उसमें कमेंट कर सकते हैं और अगर चीजे सही लग रही है हम सही दिसा में आगे जा रहे हैं तो आप वीडियो को जाज जादा शेयर करें लाइक करें और चैनल को अगर नहीं सब सब्सक्राइब भी कर दें साथ साथ बैल आइकन को बिल्कुल दबा दें तो पनेरे हमारे साथ अभी दक के लिए इतना ही नेक्स्ट क्लास तक के लिए धन्यवाद